नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और ये एक सैम्पल पेपर होगा साइंस का, जिसका कल ही आपका पेपर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं वेस्ट करेंगे और मेन क्वेश्चंस को देखेंगे और सीधे सीधे उसके आंसर्स को हम लोग चेक करेंगे। तो देखिए, translate the following statement into chemical equation. आपको एक स्टेटमेंट दिया है, hydrogen gas combine with nitrogen to form ammonia. ठीक है, तो हाइड्रोजन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन के साथ कंबाइन कर रहा है और क्या फॉर्म कर रहा है, अमोनिया। अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। अब यहाँ पे आपको स्टेट भी देखना है, गैस में होता है, ये भी गैस में होता है, तीनों के तीनों गैस में होते हैं। ठीक है, बैलेंसिंग भी अगर आप देखना चाहें तो बैलेंसिंग भी देख सकते हैं। सिक्स हाइड्रोजन है, टू नाइट्रोजन है और यहाँ पे भी देखा जाए तो टू नाइट्रोजन और सिक्स हाइड्रोजन है। तो इसका मतलब जो फर्स्ट ऑप्शन है वो करेक्ट इक्वेशन है आपकी केमिकल रिएक्शन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, in an experiment to study the properties of acetic acid. तो देखिए, एसिटिक एसिड की प्रॉपर्टीज़ समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया है। A student takes about two milliliters of acetic acid in a dry test tube. He adds two milliliters of water to it and shakes the test tube well. What will he observe? क्या उसको दिखाई पड़ेगा? ठीक है, आपको पता होगा जो एसिटिक एसिड है वो क्या हो जाता है, रेडली डिजॉल्व हो जाएगा वाटर में। तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। ठीक है, next question, question number three है। इसमें देखिए क्या कहा गया, when a metal X is treated with cold water. X कोई मेटल है और उसको कोल्ड वाटर से ट्रीट किया गया, रिएक्शन कराई गई। It's it gives a base Y with molecular formula X O H. X O H देता है। मॉलिक्यूलर मास जो एक्स ओ एच का है वो क्या है, वो आपको दिया गया forty. And liberates a gas Z. आपको गैस दी गई है Z which which easily catches fire. अब यहाँ पे जो गैस Z है वो आसानी से फायर को कैच कर लेती है, तो आपको पता चल गया this gas is hydrogen. ठीक है, हाइड्रोजन गैस है ये। अब देखिए इसके बाद अब आपको क्या समझना है, दो तीन बातें और यहाँ पे देखिए आपको एग्जांपल में ही दे दी गई है। X है और इसको कोल्ड वाटर से ट्रीट किया गया था। ठीक है, अब कोल्ड वाटर से कौन सा मेटल रिएक्ट करता है, तो X एक मेटल है, तो मेटल यहाँ पे कौन सा है, सोडियम है। सोडियम कोल्ड वाटर से रिएक्ट करता है, N A O H का फॉर्मेशन करेगा और हाइड्रोजन गैस फॉर्म होगी, तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question, question number four, in the reaction B R two plus two I gives two B R minus plus I two, the oxidising agent is. आपको बताना है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है बी are to. ठीक है, बी are to क्यों है, क्योंकि इसका अगर ऑक्सीडेशन नंबर देखा जाए तो यहाँ पर ज़ीरो है और यहाँ पर अगर देखा जाए बी आर का ऑक्सीडेशन नंबर क्या है तो माइनस वन है। इसका मतलब ये रिएक्शन कैसी है, रिडक्शन है, और अगर ये रिएक्शन रिडक्शन होगी तो बी are to क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा जो भी ऑक्सीजन की तरह के आयंस होते हैं, जैसे ऑक्सीजन ओ टू होता है तो ऑक्सीजन भी क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। इसी तरीके से B R two, F two, I two, ये सब के सब क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। लेकिन ऑक्सीडाइजिंग और एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट हमेशा याद रखिएगा रिएक्शन के एल एच एस पे होते हैं।
Next question, question number five देखिए। फाइव में क्या कहा गया, which of the following are responsible for causing acid rain. तो एसिड रेन एसिड रेन किस वजह से होती है, क्वेश्चन में पूछा गया है। Oxides of sulphur and carbon dioxide गलत है। देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन सही है, oxides of sulphur and nitrogen. तो नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड्स की वजह से होता है। आ, कौन सा एसिड फॉर्म होगा, तो सल्फर से रिएक्शन जब मतलब सल्फर और वाटर की रिएक्शन होगी H two S O four बनता है, नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन होने पे एच एन ओ थ्री बनता है। Next question, question number six है, C U O plus H two gives H two O plus C U is an example of. तो एक ऐसा रिएक्शन है, तो यहाँ पे एक सब्सटेंस रिड्यूस हो रहा है, दूसरा ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो this is an example of redox reaction. अगर आपसे इसमें पूछा जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, तो C U O oxidising agent होता, रिड्यूसिंग एजेंट हाइड्रोजन होता, ठीक है। और सब्सटेंस ऑक्सीडाइज हाइड्रोजन होता और सब्सटेंस रिड्यूस कॉपर ऑक्साइड होता। Next M N O two plus A L, M N O two और ए एल की रिएक्शन हो रही है, M N plus two A L two O three बन रहा है, ठीक है। तो पूछा क्या गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होता है जिसके पास ऑक्सीजन होती है। तो ऑक्सीजन किसके पास है, एम एन ओ टू के पास, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा, तो ए ऑप्शन इसका सही है। एट्थ क्वेश्चन देखिए, एट्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन आपके पास है, the arrange the following acids on the on their basicity in the table. तो यहाँ पे देखिए एक टेबल दी गई है, आपको अरेंज करना है on the on the basis of their basicity, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, ऐसा क्वेश्चन हम लोग ने पिछले सैम्पल पेपर में देखा था। ये H two S O four होना चाहिए, ठीक है। तो एच सी एल में देखिए एक हाइड्रोजन है, ये मोनोबेसिक होगा। H two S O four में दो रिप्लेसेबल हाइड्रोजन है, डाईबेसिक हो जाएगा, और यहाँ पर three hydro replaceable hydrogen ions हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा, ट्राईबेसिक हो जाएगा, ठीक है। तो वन का ए, टू का बी और थ्री का सी हो जाएगा। Next question, question number nine है, which of the following is not a natural indicator. आपको बताना है इनमें से कौन नेचुरल इंडिकेटर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रेड कैबेज होता है, चाइना रोज़ भी होता है, टर्मरिक भी होती है, अनियन कोई भी इंडिकेटर नहीं है, तो इसमें डी ऑप्शन गलत है। Next question, question number ten देखिए, a dilute solution of N A two C O three was added to two test tubes, one containing dilute H C L, ठीक है, A and the other containing dilute N A O H, ठीक है। तो रिएक्शन हो रही है N A two C O three की, एच सी एल से एक बार हो रही है और फिर एन ए ओ एच से हो रही है। आपको करेक्ट ऑब्जर्वेशन बताना है इनमें से क्या होगा, ठीक है। तो क्या होता है दोनों में, मतलब ए में अगर देखा जाए तो कलरलेस एक गैस लिबरेट होगी in case of test tube A, मतलब एच सी एल से रिएक्शन होती है N A two C O three की, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी ओ टू गैस का फॉर्मेशन होगा। वो कैसी गैस है, कलरलेस गैस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बाकी जितने भी ऑब्जर्वेशन हैं गलत दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में इलेवन में कहा गया, name the term which means taking in air rich in oxygen into the body. देखिए बॉडी के अंदर ऑक्सीजन रिच एयर जा रही है, इस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा, तो इनहेलेशन कहते हैं, ठीक है।
आपको पता होगा इनहेलेशन एक्सहेलेशन क्या होता है। Identify the secretion inside the stomach which helps to protect the inner lining of stomach from action of acid. तो एसिड से कौन प्रिवेंट करता है हमारे स्टमक को, ठीक है। तो ये जो लाइनिंग होती है ये म्यूकस की लाइनिंग होती है। तो सेकेंड ट्वेल्थ का जो आंसर है that is option number A. अच्छा ये याद रखिएगा, स्टमक में जो एसिड होता है वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। Next is the process by which autotroph take in substances from their body and convert into stored form of energy is known as. तो इस प्रोसेस को क्या कहेंगे, इस प्रोसेस को कहते हैं फोटोसिंथेसिस, ठीक है। Next question, question number fourteen है, oxygenated blood is pump from heart to rest of the body via. तो देखिए हार्ट से पूरी बॉडी तक जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कैसे जाता है, किस के थ्रू जाता है, तो जाता है एओर्टा के थ्रू, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें सही है। Which of the following organ is not involve in excretion. तो एक्सक्रीशन में इनमें से कौन सा ऑर्गन इन्वॉल्व नहीं है, तो लंग्स इन्वॉल्व होता है, लिवर भी इन्वॉल्व होता है, स्किन भी इन्वॉल्व होती है, स्टमक एक्सक्रीशन में इन्वॉल्व नहीं होता, किडनीज भी इन्वॉल्व होती हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट में क्या है, सिक्सटीन में कहा गया the process of movement of solvent particles from region of less concentration to region of high solute concentration through semi permeable membrane is called. तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा, तो इस प्रोसेस को कहते हैं ऑस्मोसिस। तो याद रखिएगा सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जो है इस वजह से इसको क्या कहेंगे, ऑस्मोसिस। जब गैस का मॉलिक्यूल मूव करेगा तो उसको हम लोग डिफ्यूजन कहते हैं। डिफ्यूजन में सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की जरूरत नहीं पड़ती है। इसमें कहा गया a ray of light falls normally on the surface of transparent glass slab, the angle of emergences. अब देखिए एंगल ऑफ इमरजेंस क्या हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट ग्लास स्लैब है, ठीक है, और कैसे गिर रही है, नॉर्मली गिर रही है, मतलब ऐसे गिरेगी, आपको पता है बिना किसी डेविएशन के सीधे चली जाएगी। तो एंगल ऑफ इमरजेंस भी क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री हो जाएगा। तो सेवनटीन्थ का आंसर है option number A. Question number eighteen पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एटीन क्या कह रहा है, an object is placed at twenty centimetre from the concave mirror of focal length ten centimetre. तो फोकल लेंथ देखिए क्या दी गई है, टेन सेंटीमीटर दी गई कॉन्केव मिरर की, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ट्वेंटी दिया है, मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखा है। तो इमेज भी कहाँ बनती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर बनेगी। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Question number nineteen में देखिए क्या दिया गया, नाइनटीन में कहा गया सिक्स सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट, मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दी गई कितनी है, सिक्स सेंटीमीटर है। क्या कहा गया, प्लेस परपेंडिकुलर, ठीक है। फोकल लेंथ कितनी दी गई, फिफ्टीन सेंटीमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पे पहले देखिए कॉन्वेक्स लेंस है तो प्लस में रहेगी, अगर कॉन्केव होता तो माइनस में होती focal length. Distance of object from the lens is ten centimetre, मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी दी गई, टेन सेंटीमीटर, मतलब माइनस टेन। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस याद रखिएगा हमेशा आप निगेटिव लेंगे। पोजीशन ऑफ इमेज फॉर्मूला लगा दीजिए, one upon F is equal to one upon V, क्योंकि यहाँ पर लेंस है तो माइनस वन अपॉन you. इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, सॉल्व करके देखेंगे जो आंसर आएगा that will be minus thirty centimetre. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में देखिए क्या दिया गया है, a convex lens has focal length, फिर से देखिए वही आ गया, फोकल लेंथ प्लस में है क्योंकि कॉन्वेक्स है, प्लस में हो जाएगी focal length. At what distance from the lens should object be placed, मतलब आपको पूछा गया है कि यू क्या होना चाहिए। रियल और इन्वर्टेड इमेज बनी है twenty centimetre away from the lens.
देखिए लेंस के केस में अगर रियल इमेज देखी जाए तो किधर बनेगी, तो ये अगर ऑब्जेक्ट है तो इमेज अपोजिट साइड पे बनेगी, तभी तो वो रियल होगी, ठीक है। अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निगेटिव होता है तो इमेज डिस्टेंस इस केस में क्या हो जाएगी, वी हो जाएगा प्लस में, ठीक है। तो यहाँ पर जो वी दिया है this is in plus, तो वी हो गया प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर और एफ कितना हो गया, एफ हो गया प्लस टेन सेंटीमीटर। आप फॉर्मूला लगा लीजिए one upon F is equal to one upon V plus one upon U. आप इस फॉर्मूले को लगाइए, एफ की वैल्यू आप टेन रखिए और यहाँ पर वी की वैल्यू आप ट्वेंटी रखिए, ठीक है। तो हो जाएगा one upon ten minus one upon twenty, ठीक है, one upon ten minus one upon twenty आप करेंगे, ठीक है। फिर से वन अपॉन ट्वेंटी दे देगा तो यू जो हो जाएगा वो माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आ जाएगा। इसको आप लोग करके देख लीजिएगा, you minus twenty centimetre आ जाएगा। बस यहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत यह है कि यहाँ पे माइनस यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जो लेंस का फॉर्मूला होता है one upon V minus one upon U होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी one upon ten minus one upon twenty की, ये आ जाएगी माइनस वन अपॉन you के बराबर। तो यू जो आंसर है इसका माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ए ऑप्शन ट्वेंटी का सही हो जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट देखिए, ट्वेंटी फर्स्ट में क्या कहा गया, as light travels from rarer to denser medium it will have. अब देखिए रेयरर से जब डेंसर जाती है लाइट तब क्या होता है, तो होगा क्या कि वेलोसिटी डिक्रीज होती है और साथ ही साथ वेवलेंथ भी डिक्रीज होती है, क्योंकि velocity is directly proportional to wavelength, ये याद रखिएगा। और डेंसर मीडियम में वेलोसिटी कम होती है, रेयरर में वेलोसिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि रेयरर से डेंसर जा रही थी तो वेलोसिटी कम हो गई, वेलोसिटी कम हो गई तो वेवलेंथ भी कम हो गई। तो इसमें both B and C are correct. Next question twenty two कहा गया था focal length of spherical mirror is. अब फोकल लेंथ स्फेरिकल मिरर की क्या होती है, ठीक है, सेम फॉर ऑल लाइट्स, सारी लाइट के लिए सेम होगी, ऐसा नहीं होगा किसी के लिए कम हो किसी के लिए ज़्यादा हो। Which of the following defines the centre of curvature of curved mirror. तो यहाँ पे पूछा गया है सेंटर ऑफ कर्वेचर की करेक्ट डेफिनेशन कौन से उसमें दी गई है, ठीक है। तो centre of hollow glass sphere from which the curved mirror was a part, यही सही है, ठीक है। ये मिरर का सेंटर होता है, ये एक स्फीयर का सेंटर होता है जिससे वो मिरर कट करके बना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर्थ है, how many times does a ray of light bending on passing through a prism, ठीक है। तो आपसे पूछा गया कितनी बार लाइट बेंड होती है जब वो प्रिज्म से पास होती है, तो ये होती है दो बार, ठीक है। देख लीजिए जैसे प्रिज्म है, ये लाइट जा रही है, ठीक है, पहले इधर की ओर बेंड होती है थोड़ी सी, फिर नीचे की ओर बेंड होती है, दो बार बेंडिंग आती है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव देखिए, ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए इसमें क्या दिया गया, हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन आपको दे दी गई zero point zero zero one, ठीक है। तो zero point zero zero one है, इसका मतलब टेन टू की पावर माइनस थ्री है। हमने आपको बताया था जब भी हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन आपको दी हो टेन टू की पावर माइनस थ्री या टेन पावर कुछ भी, ठीक है, तो इस माइनस थ्री पे आप फोकस करिए और इस वैल्यू पे फोकस करिए, तो थ्री इसका पीएच हो जाएगा। ये जो यहाँ लिखा रहता है यही इसका पीएच हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है। इसमें देखिए क्या कहा गया, to a sample of turmeric adulterated with metanil yellow concentrated hydrochloric acid was added, the colour of the reaction becomes, ठीक है, रिएक्शन का कलर क्या हो जाएगा, तो इसका रिमेन्स सेम रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्योंकि आपको पता होगा टर्मरिक जो है वो बेस में अपना कलर चेंज करती है, अपना कलर वो उसमें चेंज नहीं करती है एसिड में।
ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, the state in which N A C L is bad conductor of electricity. तो किस स्टेट में N A C L poor conductor होता है? तो सॉलिड स्टेट में पुअर होता है। लेकिन किस स्टेट में गुड कंडक्टर होता है? तो मोल्टन में होता है। तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सिर्फ एन ए सी एल ही नहीं, जितने भी आयनिक कंपाउंड्स होते हैं वो सॉलिड स्टेट में पुअर कंडक्टर होंगे, लेकिन अपना मोल्टन स्टेट में वो गुड कंडक्टर हो जाते हैं, क्योंकि फ्री आयंस हो जाते हैं उनके पास में। नेक्स्ट ट्वेंटी एट में देखिए क्या कहा गया, metal which reacts cold water vigorously to producing hydrogen gas. तो कौन सा मेटल ऐसा है जो कोल्ड वाटर से बहुत तेज़ी से रिएक्ट करेगा, हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन करेगा? तो वो है sodium. Next, when N A O H and H C L are mixed, तो एन ए ओ एच और एच सी एल को मिक्स किया गया, किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा? तो सॉल्ट का फॉर्म होता है और साथ ही साथ वाटर बनता है। ठीक है, तो N A O H plus H C L जो होता है वो एन ए सी एल बनाएगा और एच टू ओ दे देगा। ठीक है, और ये रिएक्शन कैसे होगी? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी। नेक्स्ट थर्टी एट देखिए, which of the following metals on reacting with sodium hydroxide produces hydrogen gas. तो कौन सा ऐसा मेटल है जो सोडियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्ट होने के बाद हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है? ठीक है, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो एल्युमिनियम करता है और साथ ही साथ जिंक भी करता है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट देखेंगे। थर्टी फर्स्ट में देखिए कहा गया है, असर्शन दिया गया non metallic oxides are acidic in nature. तो आप एक वर्ड याद रखिए एम बी, एम बी का मतलब है मेटलिक ऑक्साइड बेसिक होते हैं, तो नॉन मेटलिक ऑक्साइड एसिडिक होंगे, बिल्कुल ठीक है। और रीजन में क्या दिया गया, non metallic oxide reacts with base to form salt and water. तो अगर ये एसिडिक हैं, ठीक है, अगर नॉन मेटलिक ऑक्साइड एसिडिक हैं तो ये बेस से रिएक्ट करेंगे और सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन करेंगे, तो ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, और एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल सही है, तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्टी टू देखिए, इसके बाद थर्टी टू में देखिए कहा गया है, असर्शन दिया गया C plus O two give C O two is an example of combination reaction. क्या कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है? बिल्कुल ठीक है, दो सब्सटेंस कंबाइन कर रहे हैं, एक नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन होगा, तो ऐसी रिएक्शन कॉम्बिनेशन होती है। In the given carbon and oxygen react to to give carbon dioxide, बिल्कुल सही है। ठीक है, दोनों रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं, तो इसीलिए क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, तो इसमें ए ऑप्शन सही है। कि असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है और एक्सप्लेनेशन भी सही है। थर्टी थ्री देखेंगे अब, इसमें देखिए कहा गया है carbon monoxide is injurious to health of the individual, carbon monoxide has very strong affinity for the blood. तो ये देखिए यहाँ पर ये जो बात करी गई है कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वो इंजूरियस होता है हेल्थ के लिए, बिल्कुल सही है। और क्यों इंजूरियस है? Carbon monoxide has very strong affinity for the blood. ये करता क्या है, स्ट्रॉन्ग एफिनिटी तो है ब्लड के लिए, लेकिन ये नहीं बताया गया, ये तो बात सही है, बिल्कुल गलत नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है दोनों। लेकिन अगर रीज़न देखा जाए तो ये चोकिंग कर देता है। कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है, ब्लड को क्लॉट कर देता है, आगे मतलब ऑक्सीजन को पास नहीं होने देगा, जिसकी वजह से इंसान की डेथ हो जाती है। तो इसमें असर्शन सही है, रीज़न सही है, लेकिन एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में देखिए क्या दिया गया है, इसमें दिया गया है sunlight reaches us without dispersion in the form of white light and not as its components. ठीक है, ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है। और बोला क्या गया, dispersion takes place due to variation of refractive index for different wavelength, but in vacuum the speed of light is independent of wavelength and hence vacuum is a non dispersive medium. तो ये देखिए, ये भी स्टेटमेंट आपको सही दिया गया है। तो इसमें देखा जाए असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है और साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आएंगे थर्टी फाइव। देखिए इसमें कहा गया which of the following substance will not give carbon dioxide on treatment with dilute acid. तो कौन सा ऐसा एसिड है जो सी ओ टू गैस नहीं देगा जब उसकी रिएक्शन करी जाएगी डाइल्यूट एसिड के साथ। ठीक है, कौन सा ऐसा सब्सटेंस है। ठीक है, तो थर्टी फिफ्थ में अगर देखें तो marble C A C O three जब एच सी एल से रिएक्ट करता है सी ओ टू देता है, सेम वही लाइम स्टोन भी करेगा। Baking soda N H C O three है, ये भी करेगा। लाइम जो है वो सी ए ओ है, तो C A O plus H C L करेंगे तो सी ओ टू गैस का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो थर्टी फिफ्थ में ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। थर्टी सिक्स देखिए, इसमें कहा गया science teacher ordered to Mohit to do the following activity with magnesium ribbon. तो यहाँ पे मैग्नीशियम रिबन के साथ एक्टिविटी करी गई है। Clean magnesium ribbon about three to four centimetre long by rubbing it with sand paper. ठीक है, सैंड पेपर से रब किया गया है। Hold it with pair of tongs. अब देखिए यहाँ पर हमने एक पिछले सैम्पल पेपर में क्वेश्चन कराया था, इसमें बच्चों को बहुत कंफ्यूजन हुआ। एम जी जो सैंड पेपर है मैग्नीशियम से रब क्यों करते हैं, सैंड पेपर से क्यों रब करते हैं मैग्नीशियम को। देखिए ऑक्साइड की फिल्म तो पहले फॉर्म होती है, लेकिन होता क्या है क्योंकि मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, हमारे एटमॉस्फेयर में सी ओ टू गैस भी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से वो फर्दर उससे रिएक्ट करता है और M G C O three का फॉर्मेशन कर देता है। और इस M G C O three को रिमूव करने के लिए हम लोग मेनली सैंड पेपर से उसको रब करते हैं। लेकिन अगर एम जी ओ आप लिख रहे हैं, ठीक है, तो ये भी सही है, गलत नहीं है, लेकिन फाइनली फॉर्मेशन किसका होना है, M G C O three का होना है, जिसको रिमूव किया जाएगा। तो आप लोग इस चीज़ को थोड़ा सा कन्फ्यूजन को दूर कर लें। अगर दोनों ऑप्शन सही आते हैं तो आप दोनों पे ही टिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कुछ बात करी गई तो ऐसे ऐसे आपको दिया गया है। ठीक है, आपसे पूछा क्या गया, फॉलोइंग रिएक्शन आपसे पूछा गया कौन सी रिएक्शन यहाँ पर हो रही है। तो आपने पूरी फिगर देखा, सब कुछ देखा, अब आपको बताना है यहाँ पर जो रिएक्शन हो रही है ये कौन सी है। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, मैग्नीशियम जो है ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहा है और एम जी ओ का फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसमें सही है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए M G C O three वाली दिखाते नहीं है, लेकिन फाइनली होता वही है। तो अगर मान लीजिए आपके ऑप्शन में आता है तो आप ए पे ही टिक करिएगा, मतलब एम जी ओ पे ही टिक करिएगा to remove the layer of M G O, क्योंकि कई बच्चों ने बोला तो हमने कहा चलो ठीक है वही सही है, लेकिन फाइनल आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, फॉर्मेशन जो होता है वो M G C O three का ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है। The thick stem of tree respire through. तो देखिए जो स्टेम्स होते हैं ट्री के वो किसके थ्रू रिस्पायर करते हैं, तो लेंटिकल्स के थ्रू वो रिस्पायर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया the excretory unit of human excretory organ is. देखिए एक्सक्रीटरी यूनिट पूछी गई है आपसे, किडनी नहीं पूछी गई है, ठीक है, ऑर्गन नहीं पूछा। एक्सक्रीटरी यूनिट क्या होती है, नेफ्रॉन होती है। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए किडनी की फंक्शनल यूनिट क्या होती है, वो भी नेफ्रॉन होती है। The path of ray of light coming from air passing through a rectangular glass slab traced by four students are shown in the figure, which of them is correct. आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। तो आप देख सकते हैं जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट दिया है।
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं। इसमें कहा गया which of the following correct represent the relation between angle I and angle R. ठीक है, तो आपको पता है sine I upon sine R जो होता है, ठीक है, वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कांस्टेंट होता है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया, sine I directly proportional, इसको ऊपर भेज दीजिए तो sine I directly proportional to sine R हो जाएगा, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ग्राफ क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ग्राफ होता है डी ऑप्शन। ठीक है, तो आई और आर के बीच में जो ग्राफ है वो कुछ इस तरीके का है। Next question, question number forty one देखिए, which process is shown by the figure. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो फिगर दिया है आपको दिखाई पड़ रहा होगा, यहाँ से कुछ मटेरियल जा रहा है और ऊपर पहुँच रहा है, फिर बाहर भी निकल रहा है, वाटर वेपर्स हैं जो बाहर निकल रहे हैं। अब आपको बताना है ये कौन सा प्रोसेस बताया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन पहले देख लेते हैं, ऑप्शन में क्या कहा गया। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, movement of water during transpiration है ना ट्री, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में कहा गया an artificial kidney is a device to remove nitrogenous waste product from the blood through, तो इस प्रोसेस को कहते हैं डायलिसिस। ठीक है, फोर्टी टू का आंसर हो जाएगा option number B. Forty three में कहा गया in which of the following the image of object at infinity will be highly diminished and point sized. तो किस केस में जो इमेज होगी वो हाईली डिमिनिश्ड होगी और पॉइंट साइज होगी, तो ये कॉन्केव मिरर में भी होगा, कॉन्वेक्स में भी होगा, कॉन्केव लेंस में भी होगा और कॉन्वेक्स लेंस में भी होगा। जब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होगा, इन्फिनिटी पे रखा होता है, तो इमेज हमेशा हाईली डिमिनिश्ड होती है और पॉइंट साइज्ड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, if the central position of convex lens is wrapped with a black paper. तो देखिए बीच में एक ब्लैक कर दिया गया है, पूछा गया होगा क्या, यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो आपको आपने अगर एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस पढ़े होंगे तो एग्जाम्पलर में ऐसा ही बिल्कुल एक क्वेश्चन, बिल्कुल सेम टू सेम यही क्वेश्चन दिया गया है। तो होता क्या है कि यहाँ पर इमेज तो पूरी बनेगी, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी इमेज लाइट बनती है, मतलब यहाँ पे ब्राइटनेस थोड़ी सी इमेज की कम हो जाती है। Next question, question number forty five है, इसमें कहा गया object is kept at front of concave mirror focal length twenty centimetre. तो एफ दे दिया गया ट्वेंटी सेंटीमीटर, मिरर है कि लेंस है जरूर देख लीजिएगा, मिरर और कॉन्केव है तो ये माइनस में हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद image is three times the size of object, तो हाइट ऑफ इमेज जो है वो three times the size of object है। इसका मतलब क्या हुआ, मैग्निफिकेशन जो है वो आपके पास प्लस थ्री भी हो सकता है, और क्योंकि रियल और वो सब चीज़ें नहीं दी गई कि रियल है कि वर्चुअल है, तो प्लस थ्री भी हो सकता है और मैग्निफिकेशन माइनस थ्री भी हो सकता है, दोनों से कुछ भी हो सकता है। ठीक है, दोनों ही मैग्निफिकेशन हो सकते हैं। पॉसिबल डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, आपसे ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पूछी गई है। ठीक है, तो आप क्या करिएगा, आप एक एक बार प्लस में ले लीजिएगा, एक बार माइनस में ले लीजिएगा, आप दोनों में निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कॉन्केव मिरर के केस में जो इमेज हो सकती है वो वर्चुअल और मैग्नीफाइड भी हो सकती है और रियल और मैग्नीफाइड भी हो सकती है। तो आप दोनों से सॉल्व करके देखिएगा। आप करेंगे क्या, पहले आप वी और यू के में एक रिलेशन निकालिएगा, वी और यू में जो भी रिलेशन आएगा फिर आप फॉर्मूला रखेंगे one upon F is equal to one upon V plus one upon U करके। ठीक है, तो वी की वैल्यू आप पहले निकाल लीजिएगा यू के फॉर्म में, फिर यहाँ पे पुट कर दिएगा, यू आपको मिल जाएगा। ठीक है, हम आपको आंसर फिलहाल बता देते हैं, जो आंसर इसमें आपका आएगा वो आएगा माइनस एट्टी बाई थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है। इसमें कहा गया convex lens of focal length twenty five centimetre and concave length of focal lens ten centimetre are placed in closed contact with each other, the power of combination of lenses. तो देखिए यहाँ पर फोकल लेंथ कितनी दी गई है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर दी गई, कॉन्वेक्स है, इसका मतलब पावर कितना हो जाएगा, फोर डायोप्टर हो जाएगा प्लस में। यहाँ पर कॉन्केव लेंस दिया गया, फोकल लेंथ दी गई टेन सेंटीमीटर, तो पावर कितना हो जाएगा, तो हंड्रेड अपॉन फिर से टेन कर दीजिए, हंड्रेड अपॉन टेन करेंगे तो टेन डायोप्टर आ जाएगा, वो भी किसमें, कॉन्केव है तो ये हो जाएगा माइनस में, तो ये हो गया प्लस में फोर, ये हो गया माइनस में टेन, तो माइनस टेन प्लस फोर कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ सिक्स हो जाएगा। ठीक है, दोनों को ऐड कर देना होता है, तो इसमें अगर देखा जाए फोर्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, convex lens of focal length twenty centimetre, फिर से वही बात है, कॉन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ प्लस में होगी और लेंस की बात हो रही है, placed in contact with a concave lens, अब फिर से कॉन्केव लेंस है, फोकल लेंथ टेन सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे अगर देखें पावर क्या हो जाएगा, तो कॉन्केव है, हंड्रेड अपॉन एफ फॉर्मूला लगाइए, हंड्रेड अपॉन एफ जब आप लगाएंगे तो ये आ जाएगा फाइव डायोप्टर, वो भी किस में, कॉन्वेक्स था तो प्लस में आ जाएगा। यहाँ पे कॉन्केव है, इसमें अगर आप लगाएंगे हंड्रेड अपॉन एफ तो टेन डायोप्टर आ जाएगा, वो भी किस में, माइनस में। कॉम्बिनेशन के लिए आपको फॉर्मूला पता होगा, कॉम्बिनेशन के लिए फॉर्मूला होता है P one plus P two, जितने भी लेंसेज हैं सीधे सीधे पावर को ऐड कर दीजिए, तो माइनस टेन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, minus five dioptre. C option इसमें सही है फोर्टी सेवन क्वेश्चन में। फोर्टी एट में देखेंगे अब, देखिए यहाँ पर दिया गया है which of the following metal gives hydrogen with dilute H N O three. तो डाइल्यूट एच एन ओ three के साथ कौन हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करेगा, तो मैग्नीज और मैग्नीशियम में दो इवॉल्व करते हैं, तो इसमें आंसर हो जाएगा option number B, that is magnesium. Next is question number forty nine. Forty nine देखिए, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, आपको एक केस स्टडी दी गई है, एच प्लस आयन मतलब पी एच पे रिलेटेड है। आप सीधे इस क्वेश्चन पे आएंगे, देखिए कई सारों का पी एच भी दिया गया है, कई सबका। अब क्वेश्चन फोर्टी नाइन में देखिए क्या कहा गया, how is hydrogen ion concentration and P H related to each other. देखिए पी एच जितना कम होता है हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन उतनी ही ज़्यादा होती है। ठीक है, तो they are inversely proportional to each other. Next question fifty देखिए, यहाँ पे देखिए क्या करना है, among the given solution in the above table the most basic is nature is, तो आपको बताना है सबसे ज़्यादा बेसिक इनमें से कौन है। तो प्योर वाटर बेसिक नहीं है, हाउस होल्ड ब्लीच भी बेसिक नहीं है, गैस्ट्रिक जूस एसिडिक है यहाँ पर, ओवन क्लीनर अगर देखा जाए तो ये थोड़ा बहुत बेसिक है, तो सबसे ज़्यादा बेसिक इनमें से ओवन क्लीनर है। Next question, the acid which have highest hydrogen ion concentration. तो अभी हमने आपको बताया जितना कम पी एच होगा उतना ही ज़्यादा हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन होगी, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, और अगर आपसे पूछा था कि हाइड्रोजन की जगह अगर हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन देते तो जितना ज़्यादा पी एच होता है उतना ही ज़्यादा हाइड्रोजन आयन की मतलब हाइड्रोक्साइड आयन की कंसंट्रेशन होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फिफ्टी टू देखिए, which of the following acid is used for making vinegar. तो विनेगर में कौन सा एसिड लगता है, तो यहाँ पर है एसिटिक एसिड, तो इसमें फिफ्टी टू में आंसर है ऑप्शन नंबर डी। फिफ्टी थ्री देखिए अब, तो यहाँ पर एक और आपके पास में केस स्टडी क्वेश्चन दिया गया है, ये आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन से रिलेटेड है। आप देख सकते हैं किडनी का पूरा स्ट्रक्चर बना है। यहाँ पर थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं, किडनी, ये दो किडनी है आपके पास में, ठीक है, ये यूरेटर है, ठीक है, और लास्ट में अगर देखा जाए तो यूरेथ्रा होता है। ये आपका पॉइंट जो है this is urethra, और यहाँ पर आपका यूरिनरी ब्लैडर है, यहाँ पर आपकी जो यूरिन होती है वो स्टोर होती है। क्वेश्चन में आते हैं, देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया, which among the following is the storage organ for urine. तो यूरिन के लिए जो स्टोरेज ऑर्गन है अभी हमने आपको बताया this is urinary bladder. Next question पे आएंगे, फिफ्टी फोर देखेंगे। अब यहाँ देखिए पूछा गया है the main organ, the main function for ureter is, ureter का जो मेन फंक्शन है वो क्या है, तो वो है carry urine from blood to urinary bladder. तो मतलब किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक यूरिन को लेके आना, ये काम होता है किसका, यूरेटर का। ये एक छोटा सा डक्ट होती है, पाइप होती है। The diagram shows kidney and its associated vessels. तो आप देख सकते हैं टू हार्ट फ्रॉम हार्ट ऐसे करके दिया है। Which structure have most and least urea concentration. तो सबसे ज़्यादा और सबसे कम यूरिया कंसेंट्रेशन किसके पास होगा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव में ये पूछा गया है। तो सबसे ज़्यादा जो कंसेंट्रेशन होगा तो मोस्ट जो इसमें होगा वो होगा फाइव के पास, और लीस्ट जो होगा वो कहाँ होगा, थ्री के पास, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा यूरिया, क्योंकि आपको पता है किडनी से फिल्टर होने के बाद ही निकलेगा, फाइव के पास हो जाएगा, और सबसे कम यहाँ पर थ्री के पास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी सिक्स है। फिफ्टी सिक्स में कहा गया Henle's loop were absent for mammalian nephron. तो मेमेलियन नेफ्रॉन में अगर हेनलेज लूप एब्सेंट होता, which of the following to be expected, तो क्या होता, मतलब कौन सी कंडीशन आती है पूछा गया है। Urine will be more dilute, ठीक है, यूरिन और ज़्यादा डाइल्यूट हो जाता है, ये इसका आंसर सही है। Next question, question number fifty seven देखेंगे। फिफ्टी सेवन जो क्वेश्चन है ये भी आपके पास में केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं एक डायग्राम बना हुआ है, और ये जो डायग्राम है ये प्रिज्म का डायग्राम है। इसमें deviation angle, angle of incidence पता होना चाहिए आपको, ये वाला एंगल है, ठीक है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन ये वाला एंगल एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता है, ये एंगल एंगल ऑफ इमरजेंस होता है, और ये जो आपको एंगल दिया गया this is angle of deviation, ठीक है। ये याद रखिए कि this is incident ray है, और यहाँ पर ये देखा जाए ये जो एफ एस है ये कौन सी रे है, this is emergent ray. तो इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे के बीच का एंगल एंगल ऑफ डेविएशन कहलाएगा। अब क्वेश्चन को देखिए, ग्लास प्रिज्म हैज़, अब ग्लास प्रिज्म में क्या क्या होता है पूछा गया है क्वेश्चन में, ठीक है। तो फोर रेक्टेंगुलर सरफेसेस होते हैं, याद रखिएगा, ग्लास स्लैब में फोर रेक्टेंगुलर सरफेस होते हैं। बेटा यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया, ये फोर रेक्टेंगुलर सरफेस नहीं होंगे, यहाँ पर टोटल फाइव सरफेस होते हैं, जिसमें दो जो होते हैं वो ट्रायंगुलर होते हैं और तीन सरफेस देखे जाएँ तो ये रेक्टेंगुलर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखिए, in passing through glass prism a ray of light undergoes many refraction, ठीक है, मैनी रिफ्रैक्शंस होंगे, ये आपको बताना है फिफ्टी एट क्वेश्चन में। तो देखिए how many और how many, कितने रिफ्रैक्शन होंगे पूछा गया इस क्वेश्चन में, कितने रिफ्रैक्शन। अभी हम लोग ने देखा था बिल्कुल सेम इसी तरीके का क्वेश्चन, जो नंबर ऑफ रिफ्रैक्शन है वो है टू, ठीक है।
कैसे होंगे टू रिफ्रैक्शन देख लीजिए। जैसे मान लीजिए ये आपके पास प्रिज्म है, तो पहली लाइट गई, यहाँ पर रिफ्रैक्शन हुआ, फिर बाहर निकलेगी, यहाँ रिफ्रैक्शन हुआ, दो बार हुआ ना, ये पहला और ये दूसरा, तो ये पहला रिफ्रैक्शन और ये दूसरा रिफ्रैक्शन, या उल्टा भी आप लोग कर सकते हैं। तो दो रिफ्रैक्शन टोटल होते हैं। The refraction on passing through prism occur at, अब रिफ्रैक्शन जो होगा वो कहाँ पर होगा देख लीजिए, तो रिफ्रैक्शन जो होगा वो ई पे होगा और साथ ही साथ एफ पे होगा, ठीक है। ई और एफ इसके हिसाब से सही है। तो फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन का जो आंसर है that is option number D. Last question जो है इस सैम्पल पेपर का, उसमें पूछा गया एंगल ऑफ डेविएशन कौन सा है, तो अभी हम लोग ने देखा था, एक बार फिर से आपको दिखाते हैं एंगल ऑफ डेविएशन कौन सा होता है। तो ये वाला जो एंगल है, ठीक है, दिस, ठीक है। अब इसको क्या कहा जाए, एफ एल एम कहा जाए, ठीक है, या कुछ भी जो भी इसके हिसाब से दिया है अब आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। एफ एल एम मतलब एंगल ए दिया गया है, ठीक है। ए जो ऑप्शन है वो इसका सही ऑप्शन है। तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चंस थे जो हम लोग ने सैम्पल पेपर के डिस्कस किए, ठीक है। तो बहुत जल्द आपके पास और भी सैम्पल पेपर्स अगर हम लोग ला पाएंगे तो बिल्कुल लाने की कोशिश करें। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, thank you very much, और सभी को कल के लिए गुड लक, अच्छे से पेपर करिएगा, कोई भी गलती ना करिएगा। Thank you very much, good bye, जय हिंद।